नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोसों आपको बता दें कि 23 मार्च के शुबह 10 बजे से जिया दोसों यह शुमे शे आपकी जूनकाल में बगवान शुरी ग्रेंज जो किस बार से बड़े जमतकार होने वाले हैं जिया दोसों दरशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह शुमे बुद्वार का दिन होगा और जोतिश शास्त्र में बुद्वार का दिन बगवान श्री ग्रेंज जी किया दिन है और यह शुमे बगवान श्री ग्रेंज जी किस बार से आपके जुनकाल में कई बड़े चमतकार होंगे जिन से आपका जीवन शमर जाएगा जिया दोसों आपको बता दें कि जोते शास्त में बगोंश्री गनेजी को धनलाप की देव माने गए हैं यह जहां भी रहते हैं वहां पर रिद्धी शिद्धी और शुक्ष मिर्द्धी रहते हैं और यह श्मी आपके शुमें रहने वाली है यह में आप वीडियो को बिल्कूल ही मिशना करें और शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें उश्वे पहले दोसों जोई वाक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में शच्ची शर्दा बाउशी जय श्री गनेजी लिखेगा गुरू जी वीडियो को प्रारव करते हैं दोस्तों आपके मत तो इसमय नहीं नहीं योजनाये बनेगी जो कि घर तताव वायोशाय दोनों के लिए बहतर शाक्त होंगे दोस्तों इसलिए उन पर तुरूंद आपको अमल करना शुरू करना चाहिए दोस्तों घर पर सगश्मंदियों का अग्मन रथा मेल मला घर के बादारन उनको भी हश्मे खुछनमा बनाएगा दोस्तों इसलिंधाम भádयों के शाथ केसी बात को लेकर काशल नहीं हो सकती है प्रतु दोस्तों अनविवे लोगों की मध्यस्ता से शमस्या का निवारन भी जल्दी ही हो जाएगा दोस्तों शंतान की शंगती पर जरूर नजर रखें शमय रहते कठोर निले भी आपको लेना पर सकता है इसको प्रान दोस्तों यश्मे आप लिए उसे महोंगे आपको दूर दिश्टी से सोच कर योजना और निले बनाने होंगे दोस्तों खाश करके जब बातें पेशे समधित हो तो यश्मे आप सर्दकर रहें दोस्तों यदि आप प्राप्टी लेना चाहते हैं तो दोस्तों इस विशे में आपको योग व्यक्ति का मारदशन मिलना आपके लिए बहुत ही महत्पुन होगा। परवार की लोग और मित्रों के वजशी आपके आसपास का वातरों खुजी बरा रहेगा। वर्तमान की बातों का अधिक से अधिक अनद लेना आपके लिए अचा रहेगा। जिसके वज़े से आपके अंदर बेचे नहीं कम होगा। जिवन में चल रही परिशानियों को लेकर चिंता रह सकती है। इसको प्राण दोस्तों प्रंतु यश्व में धहर और विवेक से काम लेना चाहिए। इनसे आप समस्या का हल निकाल पाएंगे। इसको प्राण दोस्तों घर की देख रेक तथा विलसेता संबंदी चीज़ों पर खर्च होने से बज़ट भी कर बला सकता है। इसको प्राण दोस्तों यश्व में आपके लिए जिसे महोंगे। दोस्तों आपने उपलग दिया उमेदें शमन्दी जो नए शपने सजाए थे वे दोस्तों काफी हद तक पूरे होने वाले हैं। इसलिए पूरे जोस और महनत के शाथ अपने कारियों के प्रयास करते रहें। दोस्तों श्वयम को शाबित करने के लिए इस्तियां बहत्री शमय का निर्मान कर रही है। इसको ब्रांदी दोस्तों यहाश में कोई अपर यह समचार भी आपको मिल सकता है जिनकी वज़से मन में कुछ उदास्वी पर नहींगा। वहान खराब होने की वज़से आपको काफी खर्चा भी करना पड़ सकता है। अगर घर या पिर किशी नविन वस्तु या फिर लोग्टनी वस्तुओं की खर्चडारी की युजणाब बन रही है तो दोस्तों यह जो इस्तिति आपके लिए यहस में अस्तागीत रखें इने यह आपके लिए बैतर होगी। इसको प्रांदोस्तों यहस में आपके लिए यहस में होगी। यात्रा से समधित युजणाव में बदलावा शकता है। जिनकी वजशे कुछ कामों में देरी भी हो सकती है। लेकिन दोस्तों काम जरूर होंगे। बच्चों से समधित आपकी चिंता इसमें बढ़ेगी। और दोस्तों खासकर उनके श्वात के परति आपका अधिक ध्यान रहेगा। इसको प्रांदोस्तों यहस में गर आपकी केरियर को लिकर बात करें। तो दोस्तों यहस में प्र इसलिए दोस्तों यहस में ध्यर और संव्हें बनाकर रखना आपके तया श्यां होगा। इसको प्रांदोस्तों यह में आपके केरियर के लिए जिससे महोंगे। दोस्तों आप कार्षित में कुछ ठोस और महत्पुन निरे लेंगे। जो की आपके लिए बहुत ही अधिक प्राइद मर्शाबिद होंगे दोस्तों काम काच का बोज अधिक रहेगा प्रन्तु आपके कारेश्चतर में पिछले कुछ समय से चल रहे तनाव से आपको रहत मिलेगी परिवरतन श्रमंदी उजनाएं भी जल्दी ही किरिया नुइत होगी दोस्तों पार्टनर श्रमंदी के वयोशाई में अभी वरतमान गदिद्यों पर ध्यान दे अभी दोस्तों उनमें नए कारे की शुर्वात ना करें यह आपके वयोशाई के लिए यह समय बहतर होंगे इसको प्रांदोस्थों याशमी आपके केरेर के लिए जिसम्हें होंगे दोस्तों कारी चितर में कुछ सुधार शमंदी निर्मान में बहुत अधिक खर्चा भी सामने आएगा प्रन्दोस्थों आय के मार्ग भी याशमी प्रास्त रहेंगे इसलिए दोस्टों आर्थिक समन्दी दिक्कत नहीं आएंगी यह वर्ग की याशमे जो है पारिवरीक बिजनस में रुचि बिढ़ेगी इसको प्राहत दोस्टों याशमे अगर आपके लवलाईफ को लगार बात कें तो दोस्टों याशमे जिवन साथी के स्वास को लेकर चिंता रह शकती है प्रदों दोस्तों आपका उनकी देखवाल करना था पारिवरी कारियों में श्यू करना आपसे संबन्नों को और अधिक मधूर बनाएगा इसको ब्राँ दोस्तों यहशो में आपके लवलाइब के लिए संबने रहे होंगे जुशतों आपके जिवन साथी की वाल शयू आपके चिंताओं को कम करेगा तथा आपसे संबन्नों में भी नई देखवाल क्या हैंगी बने रहेंगे इसको ब्राव दोस्तों याश में अगर आपके स्वास्त को लिकर भात करें तो दोस्तों कहान पर वा फिर दिंचिर्या को वैस्तित रखें आने था लापरवाई की वज़ा से फेट खराब रहें सकता है दोस्तों याश में स्वास्त अन्तमे ठी होगा स्वास्तों याश में चिंता और तनाव की वज़र से सिर्दरत भी रहे सकता है कुछ समय मेट्रेशन योगा में वहितित करें यह आपके स्वास्त के लिए याश में बैतर होंगी